तो यहाँ पे हम S21fe Snapdragon 888 Variant में जो है April 2024 का जो Security Patch install करने वाले, तो चलिए करते हैं इसे डाउनलोड। 318 MB का जो ये अपडेट है, तो चलिए इसे होने देते हैं कंप्लीट। और आप देख सकते हो बिफोर अपडेट यहाँ पे कोई ग्रीन लाइन इशू वगैरह नहीं है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं मार्च के अपडेट के बाद हमारे फ़ोन में ग्रीन लाइन इशू वगैरह आ रहे हैं, तो इस वीडियो में हम चेक करेंगे अपडेट के बाद कुछ इशू वगैरह आते हैं या नहीं। इसे कंटिन्यू होने देते हैं, करते हैं अब इसे इंस्टॉल। ये हो रहा है अभी इंस्टॉल, फ़ोन हो चुका है रिस्टार्ट। इसे होने देते हैं 100% कंप्लीट। तो ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अगेन फ़ोन हो गया रिस्टार्ट, ऑप्टिमाइजिंग ऐप्स, फ़ोन हो गया हमारा रिस्टार्ट। और ये आप देख सकते हो फर्स्ट April 2024 पे जो हमारा Security Patch यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अपडेट कोई ग्रीन लाइन इशू वगैरह यहाँ पे देखने नहीं मिला है अपडेट को इमीडिएटली इंस्टॉल करने के बाद। इसके बाद भी कोई इश्यूज होंगे तो मैं आपको डेफिनेटली जो है वीडियो बना के बताऊंगा, लेकिन एज ऑफ now यहाँ पे कोई इश्यूज नहीं है। April 2024 का Security Patch Update Snapdragon 888 Variant में इंस्टॉल करने के बाद Galaxy S21fe में।